नमस्ते, आज का हमारा टॉपिक है wave packet that means तरंग पैकेट। तो देखिए, आज हम लोग पढ़ते हैं कि wave packet क्या होता है और उसके बाद में हम लोग देखेंगे इसको कैसे कंस्ट्रक्ट किया जाता है। उसके बाद में हम लोग phase velocity and group velocity के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि wave packet में क्या होता है मेनली। तो देखिए, हम लोगों को जैसे पता है डी ब्रॉगली के अकॉर्डिंग हमारे कुछ मैटर वेव्स होती है, राइट? That means द्रव्य तरंगे होती है। तो हम लोग उन द्रव्य तरंगों को कैसे निरूपित करें, वही बताने के लिए हम लोगों को ज़रूरत पड़ती है wave packet की। तो देखिए, द्रव्य तरंगों के लिए डी ब्रॉगली रिलेशन हमारा होता है लैम्डा, वो होता है H upon P equals to H upon M V के इक्वल। तो उससे हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी होगी, आवृत्ति, वो आ जाएगी ई अपॉन एच के इक्वल, तो हो जाएगा C square upon lambda V. तो देखिए, इससे हमारे जो मैटर वेव्स के लिए फेज वेलोसिटी होगी, मतलब द्रव्य तरंगों के लिए कला वेग जो होगा हमारा, वो आ जाएगा V P equals to nu lambda, जो कि होता है सी स्क्वायर अपॉन we के इक्वल। तो देखिए, अब हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोग को जैसे पता है वी जो होता है हमारा, वो हमेशा सी से छोटा होता है, मतलब कोई भी कण है उसका जो वेग होगा वो हमेशा प्रकाश के वेग से कम होगा। लेकिन यहाँ पर इससे हम लोग देख सकते हैं कि जो वीपी जो होगा हमारा, यदि ये वी जो है हमारा सी से कम होगा तो वीपी हमारा क्या होगा, सी से ज़्यादा होगा। That means द्रव्य तरंगों की का जो कला वेग होगा वो हमारा ज़्यादा होगा और द्रव्य कण के लिए जो वेग होता है हमारा वो कम होगा। इससे हमारे पास क्या आएगा, देखिए कुछ टाइम बाद में क्या होगा हमारा, वो जो हमारी द्रव्य तरंगे हैं, मतलब मैटर वेव्स है, वो उनको कणों को छोड़ जाएगी। That means तरंगे तो आगे बढ़ जाएगी और वो पीछे रह जाएगी, क्योंकि उसकी वेलोसिटी जो है द्रव्य तरंगों की वो ज़्यादा है और ये कम है, इस वजह से। तो देखिए हमारे पास क्या होगा कि जो द्रव्य तरंगे है, that mean matter waves है, वो पार्टिकल को पीछे छोड़ देगी। That means matter waves will leave behind the particles. लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। That means कि जो कण है और उसके संगत जो वेव है, उसके संगत जो तरंग है, कण के संगत जो करस्पॉन्डिंग वेव है हमारी, वो दोनों एक साथ मूव करनी चाहिए, मतलब एक ही जगह पर होनी चाहिए। इसीलिए हम बोलते हैं कि कण के संगत हम लोग कोई एक तरंग मान ले, ऐसा पॉसिबल नहीं है, मतलब ये सही नहीं होगा। That means कि एक कण के सिर्फ एक तरंग मान लेना कण वेग और तरंग वेग को सही से प्रदर्शित नहीं करते, क्योंकि हम लोगों ने वहाँ पर क्या देखा कि वो जो द्रव्य तरंग थी वो आगे चली गई थी और जो कण का वेग था, कण था वो पीछे रह गया था। इसीलिए हम बोलते हैं कि वो एक ही जो वेव है हमारी, वो दोनों पार्टिकल को का जो वेलोसिटी है और वेव की वेलोसिटी है, उन दोनों को सही से रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। इसीलिए हम लोग को जरूरत पड़ती है wave packet, that means तरंग समूह की। तो देखिए, जो हमारा wave packet होता है वो वेव फंक्शन होता है स्पेस के अंदर, जो कि एक लोकलाइज्ड फ्री पार्टिकल मतलब मुक्त कण को प्रदर्शित करता है। इसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती है, मेनली वो क्या होती है, फर्स्ट कि उस wave packet का जो मान है मतलब उसका जो मैग्नीट्यूड है, वो जहाँ पर वो कण होने की प्रायिकता ज़्यादा है प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, वहाँ पर तो इसका मान ज़्यादा होगा। और जहाँ पर कण के पाए जाने की प्रायिकता बहुत कम है, वहाँ पर उसका मान बहुत कम होगा। That means जहाँ पे कण पाया जाएगा, वहाँ पे तो उसकी वैल्यू ज़्यादा होगी और बाकी जगहों पर उसकी वैल्यू बहुत कम होगी। दूसरी चीज़ कि जो wave packet होता है हमारा, वो खुद के साथ में इंटरफेयर हो सकता है। मतलब it can interfere with itself मतलब ये स्वयं के साथ व्यतिकरण कर सकता है। इसी से हम लोग जो डिफ्रैक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन वगैरह जब हम लोग पढ़ते हैं, उस टाइम पे हम लोग ये वाली प्रॉपर्टी जो होती है उसको काम में लेते हैं। थर्ड हमारी प्रॉपर्टी होती है कि ये जो होता है वो ओनली एक कण का बिहेवियर बताता है, ओनली एक पार्टिकल का बिहेवियर बताता है, that means only एक कण का व्यवहार को बताता है। देखिए इसको हम लोग कुछ ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, इस तरीके से इसको हम लोग बोल देंगे डेल्टा एक्स। अब देखिए, अब हम देखते हैं construction of wave packet in one dimension, मतलब एक विमीय में wave packet को कैसे बनाया जाता है उसके लिए। तो देखिए ये जो हम लोग करते हैं वो principle of superposition, that means अध्यारोपण के सिद्धांत का उपयोग करके करते हैं। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक प्लेन वेव को कंसिडर करते हैं, एक समतल तरंग को कंसिडर करते हैं जिसका मैग्नेट ये जो वैल्यू होगी, इक्वेशन होगी वो ऐसे हो जाएगी, chi x k of x t equals to A k e raise power iota k x minus omega t. आपको पता है प्लेन वेव की इक्वेशन जो होती है यही होती है, उसमें ए के क्या होता है हमारा आयाम होता है, के जो होता है प्रोपेगेशन नंबर होता है, ओमेगा होता है हमारा angular frequency, that means आयाम, ये होता है कोणीय आवृत्ति और ये होता है प्रोपेगेशन नंबर। तो देखिए इससे क्योंकि हम लोगों को पता है ये एक वेव के लिए हमारे पास इक्वेशन है और wave packet में क्या होगी, बहुत सारी वेव्स होगी। अब देखिए अध्यारोपण के सिद्धांत हम लोग बोल रहे हैं तो हम लोगों को जैसे पता है कि के की वैल्यू जो होती है हमारी माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी होती है, इसलिए हम लोग क्या करेंगे इसको इंटीग्रेट कर देंगे माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी, मतलब इसको समाकलन कर देंगे माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी के लिए। तो हमारे पास आ जाएगा psi x of t is direct proportional to integration minus infinity A k exponential of iota k x minus omega t d k. इसमें जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट होता है वो होता है हमारे पास one upon root two pi, तो इससे हमारे पास आएगा रूट टू पाई होता है, तो minus infinity to infinity A k e power iota omega t minus iota k x minus omega t d k. अब टी इक्वल टू जीरो पे हमारी ये वाली इक्वेशन बन जाएगी इसकी, राइट। अब देखिए यदि हमारा तरंग पैकेट है जो है वो फ्री पार्टिकल को रिप्रेजेंट करता है, that means ये जो मूव गति कर रहा है वो भी फ्री पार्टिकल की तरह ही गति करना चाहिए, इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं जो ओमेगा होगा हमारा वो बहुत धीरे धीरे चेंज होगा के के साथ में, इसलिए टेलर एक्सपेंशन से हम लोग लिख सकते हैं ओमेगा के जो होगा omega k naught plus k minus k naught d omega over d k, k equals to k naught plus k minus k naught का square upon two factorial d two omega over d k square omega equals to omega naught plus dot dot dot, इस तरीके का होगा। लेकिन जैसे कि हमें पता है एक ही जो होता है हमारा वो उस जगह पे तो उसकी ज़्यादा होता है जहाँ पर उसकी पाए जाने की प्रायिकता होती है, बाकी जगहों पे उससे जीरो होता है। तो हम लोग मान सकते हैं कि डेल्टा के है उसी के अंदर ये पाए जाने की है, तो ए के जो हमारा हो जाएगा वो देखिए मैक्सिमम होगा के नॉट Equals to two pi upon lambda naught पे और इतना रेंज के लिए रहेगा। तो इससे हमारे पास ओमेगा के जो हम लोग बोलेंगे, उसमें क्या होगा, हमारी हायर टर्म्स जो थी हमारी, इन सबको नेग्लेक्ट कर सकते हैं। बस यहाँ तक की वैल्यू रह जाएगी। तो देखिए हो जाएगा ओमेगा की equals to omega k naught plus k minus k naught d omega over d k k equal to k naught पे। तो इसलिए कन्वीनियंस के लिए हम लोग बोलते हैं ओमेगा जो होगा वो इक्वल होता है omega naught plus k minus k naught d omega over d k के इक्वल। तो देखिए इसको हम लोग वो जो इक्वेशन थी ना तरंग की, उसमें रख देते हैं तो आ जाएगा psi x t equal one upon two pi integration minus infinity to infinity one upon root two pi integration minus infinity to infinity a k exponential of iota k k x minus omega naught t minus k minus k naught d omega over d k t d k के इक्वल। तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, plus k naught x minus k naught x किया तो इससे देखिए हमारी इक्वेशन इससे बन जाएगी one upon root two pi integration minus infinity a k exponential of iota k minus k naught x minus d omega over d k t d k, right. और ये हो जाएगा e raised power iota k naught minus omega naught t k naught x minus omega naught t. तो देखिए इससे हमारे पास जो इक्वेशन है उसमें हम लोग क्या करेंगे, इस वाले को तो हम लोग एफ ऑफ एक्स टी रख देंगे तो हो जाएगा psi of x t equal to f of x t e raised power iota k naught x minus omega naught t. ये आती है हमारी wave packet की इक्वेशन। अब हम लोग पढ़ेंगे phase velocity and group velocity. तो देखिए फेज वेलोसिटी के लिए तो हम लोग क्या करते हैं, k naught x minus omega naught t है हमारा, उसको हम लोग कांस्टेंट मानते हैं। इससे हमारे पास वी पी जो आ जाएगा d x upon d t करेंगे हम लोग, डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स के सापेक्ष, सॉरी टी के सापेक्ष, तो आ जाएगा d x over d t, तो हो जाएगा omega naught upon k naught के इक्वल, राइट। ये तो हमारी होती फेज वेलोसिटी। वैसे जब हम लोग ग्रुप वेलोसिटी निकालते हैं तो ग्रुप वेलोसिटी हमारी क्या होती है, देखिए जो एफ एक्स टी है हमारा, उसका जो पीक होगा, मतलब मैक्सिमम वाली जो वैल्यू होती है, वो किस वेग के साथ गति कर रहा है वो हमारी ग्रुप वेलोसिटी बताती है। तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे, k minus k naught x of sorry x minus d omega over d t into d t equals to constant. इसको हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स के सापेक्ष तो आ जाएगा v g equals to d x over d t equals to d omega over d k. यहाँ पे हमारा ग्रुप वेलोसिटी और फेज वेलोसिटी ये इस तरीके से हम लोग बताते हैं। अब देखिए आज के लिए जो असाइनमेंट है हमारा वो ये है, What is wave packet? Explain construction of one dimensional wave packet using principle of superposition and what is phase velocity and group velocity. आज के लिए इतना ही, थैंक यू.